Hello everyone, how are you all. So basically अभी हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर रहे हैं। ये देखो, ये क्वेश्चंस जो भी उठाया है ना मैंने JRF से उठाया है, ठीक है, JRF के प्रीवियस पेपर से, JRF के प्रीवियस पेपर से, जो कि आपके ibpsafo के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर्स कहीं का भी मिले दोस्तों, अगर agriculture से रिलेटेड है तो वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली IBPS के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना। तो हम लोग मान लो बात करते हैं KVK का, ठीक है, KVK का, तो KVK highest कहाँ पे है, किस स्टेट में, हाईएस्ट KVK किस स्टेट में पाया जाता है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए, इट्स इन यूपी। हाँ, अब KVK है तो फाउंडर कौन है, फाउंडर कौन है, तो फाउंडर है मोहन सिंह मेहता, ठीक है, मोहन सिंह मेहता, ठीक है, मोहन सिंह मेहता। फिर आपको टोटल KVK जो है, टोटल KVK it's 740 से प्लस है, ठीक है। थोड़ा सा इसको आप डिटेल देख लेना कि टोटल KVK कितना है अभी। हाँ, उसके बाद हम लोग बात करेंगे, एक प्लांट है, ठीक है, known as dairy plant. Dairy plant किसको बोला जाता है पता है आपको? डेयरी प्लांट बोला जाता है सोयाबीन को, सोयाबीन, ठीक है। चलिए, अच्छा, first vegetable crop, first vegetable crop which got BT approval, first vegetable crop which got BT approval कौन सा है ये? ये है ब्रिंजल, ठीक है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। शुगर केन से how much percent sugar recovery, sugar recovery कितना होता है शुगर केन से, ठीक है, ये होता है 6 से 8%, इंपॉर्टेंट है। कॉफ़ी के बारे में बहुत क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो कॉफ़ी में हम लोग देखेंगे लीडिंग स्टेट कौन सा है, leading state in coffee production, coffee production में लीडिंग स्टेट कौन सा है आपको पता होगा, बहुत लोगों को पता होगा ये चीज़, Karnataka is the leading state in coffee production, ठीक है। फिर आप लोग देखोगे नेशनल सीड एक्ट होता है, national seed act, national seed act कब आया? 1966 में आया, ठीक है। नेशनल सीड एक्ट की बात की है तो नेशनल सीड कॉरपोरेशन जो है वो कब आया ये भी देख लेना, 1963 में आया, ठीक है। चलो फिर एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है कि हार्वेस्टिंग जो होता है ना, हार्वेस्टिंग ऑफ पैडी, अगर पैडी के हार्वेस्टिंग की बात कर रहे हैं तो कितना मॉइस्चर कंटेंट ऑप्टिमम रहेगा जब हम हार्वेस्ट कर रहे होंगे तो, तो एक्चुअल में इसमें 21 से 23% अगर मॉइस्चर है तो इट्स गुड, वो अच्छा माना जाता है हार्वेस्टिंग स्टेज के लिए, ठीक है।
नेक्स्ट हम लोग देखेंगे एक आपको खैरा डिजीज़ होता है, खैरा डिजीज़। खैरा डिजीज़ किसके डिफिशियंसी से होता है, किस न्यूट्रिएंट के? तो वो है जिंक, ठीक है। अब जिंक के डिफिशियंसी से और भी कुछ होता होगा, तो एक होता है little leaf, little leaf disease, leaf छोटा हो जाता है, ये बेसिकली सिट्रस में होता है, ठीक है। तो ये भी होता है, आपको दो क्वेश्चन हो गया कि खैरा डिजीज़ भी होता है और लिटिल लीफ डिजीज़ भी होता है, ठीक है। ओके, एक क्या चीज़ है, फ्लावरिंग हार्मोन, फ्लावरिंग हार्मोन जो कि यूज्ड होता है, यूज्ड इन पाइनएप्पल, पाइनएप्पल में फ्लावरिंग हार्मोन यूज़ होता है, वो कौन सा यूज़ होता है? तो वो बड़ा विचित्र सा है, देखो एच टू सी और सी एच टू, ठीक है, इसको याद रखना, बहुत ईजी है, एक टेक्निक से याद रख लेना, इसको देखोगे तो आपको टेक्निक समझ आ जाएगा। फिर एक क्वेश्चन देखो JRF में आया था हाइड्रोपोनिक्स का, एंड I know कि हाइड्रोपोनिक्स के आप वीडियोस देखे होंगे मेरे, और उससे ये क्वेश्चन आप बता दोगे। सिंपल सा क्वेश्चन है कि प्लांट्स ग्रो करता है अंडर सॉइल लेस कंडीशन, है ना, सॉइल लेस कंडीशन उसको बोलते हैं hydroponics. It's very important, very important और बहुत ईजी है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ये भी एग्जाम में आया हुआ है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेज़र करने के लिए इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट कौन सा यूज़ होता है? तो इट्स इंस्ट्रूमेंट कॉल्ड बैरोमीटर, ठीक है, बैरोमीटर यूज़ होता है। Stress hardening hormone, stress hardening hormone कौन सा है प्लांट में? हाँ, स्ट्रेस हार्डनिंग हार्मोन किसको बोला जाता है प्लांट में? तो ये है ए बी ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which breeding of wheat produce multi lines, multi lines in wheat, ठीक है। वीट में मल्टी लाइंस कौन सा, अ, ब्रीडिंग, कौन से वीट के ब्रीडिंग मल्टी लाइंस प्रोड्यूस करते हैं? तो इसका आंसर बेसिक है बैक क्रॉस ब्रीडिंग, ठीक है, back cross breeding. Back cross breeding क्या होता है इसको आप ज़रूर जानिए, ठीक है, ये काइंड ऑफ होमवर्क रहेगा और ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आते हैं। क्रिस क्रॉस ब्रीडिंग, हाँ, बैक क्रॉस ब्रीडिंग, ये दो तीन बार एएफओ में आ चुके हैं। लास्ट ईयर के आप क्वेश्चंस देखोगे तो आपको समझ आएगा कि ये सब क्वेश्चंस आए हुए हैं, इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ऑर्गेनिक मैटर जो होते हैं उसमें कार्बन कंटेंट कितना होता है? तो ऑर्गेनिक मैटर जो होता है उसमें कार्बन कंटेंट होता है 58%।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, फर्स्ट वेट, हाँ, फर्स्ट फिशरीज यूनिवर्सिटी, इंडिया का फर्स्ट फिशरीज यूनिवर्सिटी कौन है? तो उसका नाम है C I F E Mumbai. Mumbai आपको पता है, मुंबई सी बीचेस हैं वहाँ पे, सी के किनारे बसा हुआ है, तो ऑफ कोर्स फिशरीज यूनिवर्सिटी ऐसी जगह ही होगा जो समुद्र से बहुत क्लोज होगा, तो वो है मुंबई, ठीक है। ओके, एक सिम्टम्स होता है flared square symptoms, flared square symptoms, ठीक है। तो फ्लेयर्ड स्क्वायर सिम्टम्स कौन से क्रॉप में होता है, कौन से क्रॉप से ये रिलेटेड है? तो ये है कॉटन से रिलेटेड, ठीक है। और ये कौन से वॉर्म के कारण होता है? कोई एक वॉर्म के कारण होता है, वो है spotted bollworm. Spotted bollworm के कारण ये होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं शुगर केन जो होता है ना, शुगर केन में रटूनिंग होता है, आपको पता होगा, ठीक है। तो रटूनिंग कितनी बार किया जाता है? रटूनिंग सिर्फ वन टाइम एडवाइजेबल होता है, वन टाइम ओनली, ठीक है। शुगर केन में ratooning one time only advisable होता है, ठीक है। ओके, अगर हम लोग बात करें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की, तो इंडियन सॉइल जो है ना, इंडियन सॉइल, ठीक है, डेफिशिएंट है एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की, ठीक है। तो विच, कौन से माइक्रो न्यूट्रिएंट का डेफिशिएंट है इंडियन सॉइल में? तो इट इज़ जिंक, जिंक का डेफिशिएंसी है इंडियन सॉइल में, ठीक है। इंडिया में जो है, इंडिया में which vegetable oil have highest contribution, ठीक है, सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कौन से वेजिटेबल ऑयल का होता है? देखो आप अपने घर में देखो तो आपके घर में बेसिकली सोयाबीन यूज़ होता होगा या मस्टर्ड होता होगा, ठीक है। पर पूरा इंडिया की बात करें ना, पूरे इंडिया में तो आप चौंकोगे, आपको पता नहीं होगा, बेसिकली बहुत लोग ग्राउंडनट ऑयल नहीं खाए होंगे including me, but groundnut oil का हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन है। किसका है? ग्राउंडनट ऑयल का, ठीक है, ग्राउंडनट ऑयल का हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना, ठीक है। ये वेजिटेबल ऑयल में आपको सोयाबीन ऑयल जो बेसिकली यूज़ होता है हम लोगों के घर में, उसका हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन नहीं है। चलिए फिर हम लोग देखेंगे टेस्ट क्रॉस। टेस्ट क्रॉस क्या होता है, ठीक है। देखो टेस्ट क्रॉस को समझने के लिए ना बहुत सिंपल है, अगर आप समझो और ऐसे याद करो तो आपको बहुत कंफ्यूजिंग हो जाएगा, ठीक है। देखो क्या होता है कि मान लो ए जो है वो क्रॉस किया बी से, तो यहाँ इसका रिजल्टेंट जो होगा वो ए बी आएगा, आएगा। इस ए बी को ना एफ वन बोलते हैं, ठीक है। और अगर ये एफ वन और ये तो उनका पेरेंट्स हो गया, हो गया ना, ये तो पेरेंट्स हो गए। चलिए, तो अब क्या है कि अगर ये एफ वन किसी के साथ भी क्रॉस करे, इधर दिस और इधर दिस, तो उसको हम लोग टेस्ट क्रॉस बोलेंगे, ठीक है। तो ये टेस्ट क्रॉस क्या हो गया, हम लोग कैसे समझेंगे कि crossing, crossing back of F one, ठीक है, crossing back of F one to either of the two parent, ठीक है, दोनों पेरेंट्स में किसी के साथ भी अगर क्रॉस कर रहा है ये एफ वन, ये एफ वन किसी के साथ भी क्रॉस कर रहा है, तो it is known as test cross, ठीक है। टेस्ट क्रॉस समझ आया? टेस्ट क्रॉस बहुत ईजी है अगर ऐसे समझ लो तो, और एक तरह से नहीं समझो तो वो बहुत टफ हो जाता है, मतलब कंफ्यूज हो जाओगे एग्जाम के टाइम, ठीक है। ओके, एक होता है L A I. L A I क्या होता है पता है? लीफ एरिया इंडेक्स, ठीक है, लीफ एरिया इंडेक्स, ठीक है। तो लीफ एरिया इंडेक्स कैसे कंप्यूट किया जाता है, कैसे बनाया जाता है, मतलब अगर आपको पूछ देता है कि लीफ एरिया इंडेक्स निकालने, तो उसके लिए आपको चाहिए land area by leaf area, ठीक है। अगर आपको लैंड एरिया दिया हुआ है, लीफ एरिया दिया हुआ है, तो आप लीफ एरिया इंडेक्स निकालने बोलता है तो निकाल लोगे। क्वेश्चंस आ जाते हैं यार एग्जाम में कभी-कभी, तो इन चीज़ों को आप देखना। प्रोटोप्लाज्म जो होता है ना, प्रोटोप्लाज्म, तो उसमें कितने percent, how much percent water in it, protoplasm में कितना पानी है, तो प्रोटोप्लाज्म में कितना पानी है, 67 से 75% वाटर, ठीक है, समझ गए, नो इश्यूज। चलिए, थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही करते हैं हम लोग। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस किए ऑलरेडी, हम लोग लगभग फोर्टी, फोर्टी क्वेश्चंस कर चुके हैं। ऐसे क्वेश्चंस हम लाते रहेंगे और मेरे साथ आप रिवीजन करते रहो टिल द एग्जाम। चलो, टाटा, बाय बाय।